नमस्कार, खबरों का पंचनामा देख रहे हैं आप। मैं हूं आपके साथ पूजा। हम लेकर आए हैं देश और दुनिया की पांच बड़ी खबरें, जिस पे चर्चा के लिए मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं Capital TV के editor in chief doctor Manish Kumar. Doctor साहब, बहुत बहुत स्वागत है आपका।
धन्यवाद।
सबसे पहले नजर हेडलाइंस पर। ग्लोबल लीडर्स में पीएम मोदी का जलवा, फिर दुनिया के सबसे लोकप्रिय नेता बने पीएम मोदी। बाइडन, सुनक, मैक्रो समेत 22 देशों के दिग्गज पीएम मोदी से काफी पीछे। अडानी मामले पर संसद से लेकर सड़क तक विपक्ष का जबरदस्त हंगामा। इस बीच मोदी सरकार का आया बड़ा बयान, कहा सरकार का इससे कोई लेना देना नहीं। तो वहीं सुप्रीम कोर्ट पहुंचा अडानी को लेकर जारी हुई रिपोर्ट का मामला। BBC Documentary पर आज सुप्रीम कोर्ट में हुई अहम सुनवाई, याचिकाकर्ताओं को लगा बड़ा झटका। कोर्ट ने जल्द सुनवाई से किया इनकार, साथ ही सुप्रीम कोर्ट ने केंद्र को जारी किया नोटिस। बाल विवाह पर जबरदस्त एक्शन में असम सरकार, अब तक 2400 आरोपी गिरफ्तार। बाल विवाह के 4000 से ज्यादा केस दर्ज। असम सीएम ने कहा एक एक का होगा हिसाब किताब। पाकिस्तान को चीन की दोस्ती नहीं आई काम, चीन ने पाकिस्तान को अब बिना शर्त पैसा देने से किया इनकार, नहीं मिली भीख तो खिसियाया कंगाल पाकिस्तान। आज की सबसे पहली खबर में बात पूरी दुनिया भर में हमारे देश के प्रधानमंत्री के जलवे की। पीएम मोदी ने एक बार फिर से साबित कर दिया कि कोई नहीं है टक्कर में, क्योंकि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी एक बार फिर से दुनिया के सबसे लोकप्रिय नेता चुने गए हैं। मॉर्निंग कंसल्ट की वेबसाइट पर जारी लिस्ट में पीएम मोदी अठहत्तर फीसदी Global Leader Approval Ratings के साथ टॉप पर है। नरेंद्र मोदी ने लोकप्रियता के मामले में 22 देशों के दिग्गज नेताओं को पीछे छोड़ दिया है। पीएम मोदी के बाद मैक्सिको के राष्ट्रपति लोपेज अड़सठ फीसदी के साथ दूसरे स्थान पर है, तो वहीं तीसरे नंबर पर स्विट्जरलैंड के राष्ट्रपति अलान बेरसेट बासठ फीसदी पर है। बाइडन सुनक लिस्ट में काफी पीछे हैं। बाइडन की अप्रूवल रेटिंग लगातार घट रही है, छठे नंबर पर पहुंच गए हैं बाइडन। ये तो हर भारतवासियों के लिए बहुत गर्व की बात है।
देखिए, गर्व की बात है, लेकिन कुछ लोगों के लिए बड़ी चिंता का विषय है ये। चाइना में भी लोग जो बैठे होंगे, जो पैसे खर्च कर रहे हैं BBC Documentary में, तो हिंडनबर्ग रिपोर्ट तैयार करने में इतने सारे एनजीओज, इतने सारे वकील कि किसी न किसी तरीके से प्रधानमंत्री मोदी की पॉपुलैरिटी को डाउन करो। 78% दिमाग चकरा जाएगा किसी भी डेमोक्रेटिक मुल्क में इस तरह का लीडर, वो भी किस मुकाम पे, जब दुनिया भर में मंदी का दौर चल रहा है। अभी नए नए सुनक साहब बने, मैं देख रहा था लिस्ट, मात्र तीस फीसदी उनका अप्रूवल रेट है। मैक्रों उनतीस परसेंट, जापान के किशिदा इक्कीस परसेंट, बाइडेन साहब चालीस परसेंट, प्रधानमंत्री मोदी अठहत्तर परसेंट। मतलब आप समझिए ये पॉपुलैरिटी कैसे तय होता है। ये जो लिस्ट आई है वो कहां से आई है? ये कोई ग्लोबल सर्वे नहीं है। ये जो एजेंसी है वो हर देश में जो सरकार के जो मुखिया होते हैं उनके बारे में उनके ही देश के लोगों से राय लेते हैं, और उसमें ये अठहत्तर परसेंट मतलब हिंदुस्तान में पॉपुलैरिटी की चरम पे है प्रधानमंत्री मोदी। और ये जो मोदी विरोधी तत्व हैं, ये सारे जंतु जो पैसे लेकर हिट जॉब का काम करते हैं कि भाई वो दंगा करवा रहे थे तो हिंदू फासिज्म आ गया है, तो यहाँ पे तो पीएमओ ही सब कुछ देखता है, बड़ा ऑटोक्रेटिक सिस्टम है, डेमोक्रेसी की मौत हो गई है। ये जो विधवा विलाप करने वाला गैंग है मोदी विरोधी, आज उनको नींद नहीं आएगी कि इतना सब कुछ करने के बावजूद पॉपुलैरिटी अठहत्तर परसेंट। तो एक बात जरूर मैं कहूंगा, वो तमाम लोग जो दिन रात प्रधानमंत्री मोदी को गाली देते हैं, वो जन भावना से बिल्कुल अलग थलग हैं। वो किसी और दुनिया में किसी और तरह का नशा करके समाज और देश को देख रहे हैं। जनता प्रधानमंत्री मोदी के साथ है और प्रधानमंत्री मोदी को घृणा करने वाला, उनको नीचा दिखाने वाले लोग ये किसी और शक्तियों के साथ हैं जो हिंदुस्तान को डुबोना चाहते हैं। एक ऐसे मुकाम पे जब संसद चल रहा हो और प्रधानमंत्री मोदी टारगेट पे हों, इस तरह के सर्वे आने से, वो भी इंटरनेशनल लेवल का सर्वे अपने आप में बताता है कि विपक्ष कितना डिसओरिएंटेड हो चुका है।
बिल्कुल, अब बात अडानी विवाद से जुड़ी। हिंडनबर्ग की रिपोर्ट के बाद अडानी ग्रुप के शेयरों में भारी गिरावट जारी है। विपक्ष लगातार इस रिपोर्ट पर लगे आरोपों पर चर्चा की मांग कर रहा है। विपक्ष का संसद से लेकर सड़क तक हंगामा जारी है। आज एक बार फिर हंगामे की भेंट चढ़ा बजट सत्र का चौथा दिन, नहीं चल सकी संसद, दोनों सदन छह फरवरी तक के लिए स्थगित कर दिया गया। तो इसी बीच प्रहलाद जोशी का बड़ा बयान सामने आया। उन्होंने कहा कि भारत सरकार का अडानी समूह से कोई भी लेना देना नहीं है। साथ ही ये मामला अब सुप्रीम कोर्ट भी पहुंच गया है। सुप्रीम कोर्ट में एक याचिका दाखिल की गई है।
जिसमें हिंडनबर्ग के मालिक एडरसन के खिलाफ कार्रवाई की मांग की गई है। बार बार विपक्ष की तरफ से मोदी सरकार को घेरा जा रहा था, पर मोदी सरकार कह रही कि इसमें हमारा कोई लेना देना ही नहीं है।
ऑब्वियस सी बात है, साल माने एक साल के अंदर इस तरह के 30-40 बार ऐसा मौका आता है, सेंसेक्स ऊपर जाता है, नीचे जाता है, कोई कंपनी डूब जाती है, कोई कंपनी मुनाफा कमाती है, संसद में बहस होगी। और ये भारतीय जनता पार्टी वाले बड़े डिफेंसिव क्यों चल रहे हैं, मुझे समझ में नहीं आ रहा। आज लोकायुक्त में कर्नाटक के अंदर कंप्लेन गया है किस चीज का? ये जीजा जी राहुल के वाड्रा साहब के ऊपर लोकायुक्त में कंप्लेन गया है कि जो भारत जोड़ो यात्रा में आए थे इधर टहलने के लिए, 1100 एकड़ जमीन का घोटाला निकला है। बासठ घंटे का वीडियो रिकॉर्डिंग, सैंतीस सौ अट्ठाईस पेज की कंप्लेंट, 900 फोटोग्राफ, इंटरव्यूज। बेंगलोर के आसपास चार ऐसे गांव हैं जहां जीजा जी ने 1100 एकड़ जमीन हड़प ली है और इसमें मुख्यमंत्री के साथ साथ कांग्रेस कांग्रेस के बड़े बड़े लीडर। और ये घोटाला कब हुआ था? जब कांग्रेस की सरकार थी, 2013 से 2018 के बीच। बीजेपी को उठाना चाहिए कि चलो भाई पहले इस पर डिस्कस करते हैं। ये, ये तो सरकारी जमीन को न्यारे व्यारे करने का मसला है, इसके ऊपर क्यों नहीं बात की जाए? तो विपक्ष तो बेसिकली मुझे तो समझ भी नहीं आ रहा है क्या प्रायोरिटीज है। जीजा जी वहां जमीन का घोटाला कर रहे हैं और साले साहब यहां पे सन्यासी होने का नाटक कर रहे हैं। बीजेपी को डिफेंस डिफेंसिव होने की कोई आवश्यकता नहीं है। स्टॉक एक्सचेंज में क्या होता है, it is none of the business of the government. और ये लोग चाहते हैं कि इस तरह की चीजों में जिसका कोई मायने मतलब नहीं है, हर बार संसद इन लोगों ने किस चीज के लिए रोका? तो लोया केस के लिए रोका, रफाल के लिए रोका, सीए के लिए रोका, किसान आंदोलन के लिए रोका। हर बार इनको सुप्रीम कोर्ट से डांट पड़ी है, कई केस में तो माफी मांग के वापस आना पड़ा। वही लोगों को आप फिर से वो मौका दे रहे हैं। भारतीय जनता पार्टी नरम दिल है। या भी नेशनल हेराल्ड का केस खोल दीजिए, अपने आप ये सारे लोग अपने आप लाइन रास्ते पे आ जाएंगे।
जी, अगली खबर में बात बीबीसी की प्रोपेगेंडा डॉक्यूमेंट्री की। बीबीसी की डॉक्यूमेंट्री पर बैन के खिलाफ दाखिल याचिकाओं पर आज सुप्रीम कोर्ट में अहम सुनवाई हुई है। सुनवाई के दौरान याचिकाकर्ताओं को सुप्रीम कोर्ट से बड़ा झटका लगा, क्योंकि कोर्ट ने जल्द सुनवाई से इनकार कर दिया। कोर्ट ने आज एन राम, महुआ मोइत्रा, प्रशांत भूषण और एम एल शर्मा की याचिकाओं पर केंद्र सरकार को नोटिस जारी किया है। सुप्रीम कोर्ट ने केंद्र से तीन हफ्तों में जवाब मांगा है। कोर्ट ने ब्लॉक करने के फैसले से संबंधित रिकॉर्ड पेश करने के लिए भी कहा। इस पूरे मामले की अगली सुनवाई अब अप्रैल महीने में होगी।
आज तो सुप्रीम कोर्ट से याचिकाकर्ताओं को बड़ा झटका लग गया।
देखिए, झटका लग गया। मुझे लगता है कि कानून मंत्री किरण रिजिजू की बात जज साहब ने सुन ली कि ये जो तत्व हैं, ये सारे जंतु देश विरोधी काम तो करते ही करते हैं, सुप्रीम कोर्ट का बहुमूल्य समय भी बर्बाद करते हैं, इसलिए कहा कि कोई रिलीफ नहीं मिलेगी। ये लोग प्ली कर रहे थे कि कम से कम एक तो काम कर दीजिए, ये जो बैन है इसके ऊपर से हटा दीजिए, इसको स्टे लगा दीजिए, कुछ कीजिए, बहुत कुछ स्टेक पे है। बीबीसी ने बहुत मेहनत से चाइनीज पैसे से फिल्म बनाई है, उसको दिखवाने तो दीजिए। जज ने कहा कि ये सब होगा नहीं, बिना सरकार की बात को सुने हुए हम करेंगे नहीं। अप्रैल में तारीख दो, अप्रैल तक में तो ये मामला मामला बिल्कुल ठंडा हो जाएगा, खत्म। पूरा जो ये जो वामपंथियों का जो पूरा जो प्रपंच चल रहा था उसको पिन मार दिया गया। और जज साहब भी मजे लेने में कम थोड़ी है। उन्होंने कहा कि देखिए बैन कर दिया गया मूवी को, ये हमारा अधिकार है, फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन है। तो जज साहब ने पूछा कि भाई मुझे तो सुनने में आया कि यूनिवर्सिटीज में लोग देख रहे हैं, तो इनके वकील ने वही छाती पीटना शुरू कि देखिए बड़ा जुल्म हो रहा है स्टूडेंट्स के ऊपर, जो लोग दिखा रहे हैं उनके ऊपर खिलाफ कार्रवाई हो रही है, उसको सस्पेंड किया जा रहा है, रस्टिकेट किया जा रहा है यूनिवर्सिटी से। जज साहब ने कहा कि भाई फिर क्यों दिखा रहे हो, जब बैन है फिर क्यों दिखा रहे हो, ये हमारा मसला नहीं है, इस ये इस कोर्ट का मसला ही नहीं कौन कहाँ रस्टिकेट हो रहा है, कानून जो तोड़ेगा वो होगा। तो कहने का मतलब ये है कि चौबे के छब्बे बनने और बन के आए दुबे, बड़ी मुश्किल है। ये लोग सुधरने वाले नहीं हैं, इनको एन केन प्रकारेन प्रधानमंत्री मोदी के खिलाफ हमला करना है, चाहे इनके साथ सच हो नहीं हो, तथ्य हो नहीं हो, सिर्फ अफवाह के ऊपर ये जो ड्रामा इस देश में चल रहा है ये देश की जनता देखती है। और इसलिए जो पहली खबर आई कि इन्हीं ड्रामेबाजों की वजह से प्रधान लोगों को लगता है कि प्रधानमंत्री जो कर रहे हैं वो सही कर रहे हैं, उनकी पॉपुलैरिटी रेटिंग जो है 78 पहुंच गई।
जी बिल्कुल। अब बात करते हैं अगली खबर में असम सरकार के बड़े एक्शन की। असम सरकार ने बाल विवाह को लेकर तगड़ा एक्शन लिया है। बाल विवाह को लेकर पहले hemant biswa Sharma ने बड़ा निर्देश जारी करके कहा था कि कड़ा एक्शन लेगी सरकार, जिसमें 4000 से मामले भी दर्ज बताए गए हैं। एक एक की गिरफ्तारी का वादा भी किया गया था, लेकिन आज से कार्रवाई शुरू हो गई है। बताया जा रहा है कि अब तक 2400 से ज्यादा की गिरफ्तारी हो चुकी है। कितना बड़ा एक्शन है ये hemant biswa Sharma की तरफ से?
ये एक्शन इसको नहीं कहते हैं, ये सेकुलर प्रजाति के लोगों के बीच सुनामी का काम कर रहा है। पता नहीं कितने लोगों को, और मुख्यमंत्री भी बड़े अजीब हैं, वो कह रहे हैं, धमकी दे रहे हैं एक एक को नहीं छोड़ा जाएगा, किसी को नहीं छोड़ा जाएगा।
क्या है मसला? मसला बहुत ही सिंपल है। जब कभी भी सरकार की तरफ से एक प्रपोजल आया कि शादी की उम्र लड़कियों की 21 कर देनी चाहिए, लड़कों की 21 है तो लड़कियों की 21 क्यों ना हो? और वाजिब है कि कोई लड़की ग्रेजुएशन कर करके एक दो साल उनको आप वक्त नहीं दोगे, कुछ प्रोफेशनल डिग्री करेंगी, कुछ नौकरी करेंगी, अपने पैर के ऊपर खड़े होने के लिए उस कुछ कोशिश करेंगी, तब तो वो आगे आएंगी। लेकिन ये जो मौलवी मौलाना का जो जमात है वो कहते कि नहीं नहीं, सरिया में कोई कानून नहीं चलेगा, ये ये हमारा पर्सनल लॉ है, हम 9 साल के बाद किसी लड़की की शादी कर सकते हैं। मैंने बताइए, तो hemant biswa Sharma तो अजीब व्यक्ति हैं। उन्होंने कहा कि पॉस्को एक्ट है। पॉस्को एक्ट क्या कहता है कि कोई भी नाबालिग लड़की के साथ शारीरिक संबंध बनाना ये एक हीनियस क्राइम है और उसके लिए जेल है। तो आप शादी का बहाना कर ले या कुछ कर ले। उन्होंने साफ साफ कहा 18 साल से कम उम्र की लड़कियों को आप प्रेग्नेंट कर दे रहे हो, सबको जेल डालेंगे। अब बड़ी मुश्किल में फंस गई है ये सेकुलर जमात, ये लेफ्ट लिबरल कबाल जो है। अब ये तो कहते हैं कि हम बड़े प्रोग्रेसिव हैं, प्रो वुमन हैं, फेमिनिस्ट हैं, अब कैसे करेंगे डिफेंड? छोटी छोटी बच्चों की शादी करवा दी जाए। अरे कम से कम इतनी तो शर्म रखो कि एक चीफ मिनिस्टर लड़कियों के उद्धार के लिए इस तरह का रिस्क ले रहा है, आप कम से कम बधाई तो दे दो। तो खैर वो बधाई क्या देंगे, इनकी राजनीति के ऊपर जो है वो पानी फिर रहा है। लेकिन बाकी देश की जनता जरूर hemant biswa Sharma को बधाई दे रही होगी इस साहसपूर्ण निर्णय के लिए।
बिल्कुल, अब बात करते हैं आज की आखिरी खबर की। पाकिस्तान के लिए इससे ज्यादा दुख की बात क्या होगी कि उसकी डूबती नैया की करीबी दोस्त चीन भी पार नहीं लगा पा रहे। कंगाल हो चुके पाकिस्तान को दोस्त चीन ने अब बिना शर्त पैसा देने से किनारा कर लिया है। चीन ने साफ कह दिया है कि पाकिस्तान कर्ज हासिल करने के लिए आईएमएफ के प्रोग्राम को लागू करे। चीन के इस रुख के बाद अब पाकिस्तान काफी ज्यादा खिसिया गया है। अब तो चीन ने भी मदद के लिए मना कर दिया है।
भाई नवाज शरीफ चीन गए थे तो कागज पर लिख करके ले गए थे कि क्या क्या बोलना है। उन्होंने कहा था कि चीन और पाकिस्तान की दोस्ती हिमालय से भी ऊंची, शहद से भी मीठी और समुंदर से भी गहरी। उसी समुंदर की गहराई में चीन ने पाकिस्तान को दफना दिया है। अब ये कह रहे हैं कि भाई आईएमएफ के नियमों को आप लागू करो तब तो हम कुछ मदद करेंगे, ऐसे मुफ्त में हमने बहुत दे दिया।
भिखारी को भीख देते देते भी देने वाला थक गया, लेकिन पैसे वापस आने की कोई उम्मीद नहीं। छियालीस बिलियन डॉलर के ऊपर सीपैक का पूरा प्रोजेक्ट था, ठप पड़ गया। क्यों? वो चाइनीज जाते हैं वहीं उसको मार देते हैं, वो जान बचा करके भाग गए सब लोग। अब आईएमएफ का कांड क्या है? आईएमएफ के पास ये लोग गए, आईएमएफ ने कहा हम तो देंगे, बहुत विपत्ति में हो, लेकिन कुछ शर्तें हैं। पहले हमने आपको बहुत मदद की, और दिक्कत क्या है कि पाकिस्तान को कोई पैसा मदद के लिए जाता है, वो आर्मी वाले चटकर जाते हैं। एक से एक बेईमान चोर उचक्के डकैत वहां बैठे हुए हैं आर्मी में, सारा पैसा खा जाते हैं खुद, और पाकिस्तान की जनता के लिए कुछ नहीं बचता। तो वो ढाक के तीन पात। तो इस बार उन्होंने कहा कि भाई आपको कुछ नियम कानून लागू करने पड़ेंगे जो हम कह रहे हैं, हम शर्त दे रहे हैं। तो कुछ बहुत सारी शर्तें हैं, कुछ शर्तों के बारे में आप सुनेंगे आप भी तंग रह जाएंगे। वो कह रहे कि अभी जो बिजली रेट जो चल रहा है, जो अंधकार है, वहाँ वहाँ लोड शेडिंग बहुत ज़्यादा और बिजली बना ही नहीं पा रहा। बोले इससे निपटना है तो पर यूनिट ग्यारह से साढ़े बारह रुपए तक बढ़ाओ, सब्सिडीज कम करो। अब वहां तो सरकार असमंजस में, आईएमएफ की बात माने तो जनता सड़क पे आ जाएगी। ये इमरान खान जो है वो कुंडली मार करके बैठा हुआ है, और अगर आईएमएफ की बात नहीं मानो तो ये मुल्क टूट जाएगा। अब ये जो शहद से भी मीठा दोस्त था वो भी यही कह रहा है कि ऐसा है कि जब तक आईएमएफ के करार को आप मानोगे नहीं तब तक आपको कोई मदद नहीं की जाएगी। और आज जो खबर आई वो खबर ये आई कि आईएमएफ के जो प्रपोजल के ऊपर पाकिस्तान ने एक रिजॉइंडर दिया कि ठीक है, हम ये सब ये सब कर देंगे, इतना तो नहीं कर पाएंगे, हमारी ये स्थिति है, उस आधार पे हम ये सब तब्दीलियां कर देंगे। आईएमएफ ने पढ़ा, आईएमएफ ने कहा कि भाई चल झूठे, क्यों झूठ बोल रहा है। उन्होंने कहा कि तुम्हारा जो ये जो फिर से जो तुमने प्लान दिया है वो अनरीजनेबल है, and these are based on false assumptions. आप झूठ बोल रहे हो, जो आधार, जिस आधार के ऊपर आप अपना नया प्रपोजल लेकर के आए वो आधार ही झूठ का है। इसलिए जो हमारा प्रपोजल है उसको आप माने, नहीं तो टाटा बाय बाय, कोई भीख नहीं मिलेगी। अब पाकिस्तान के साथ दिक्कत क्या है, एक तरफ खाई है, एक तरफ गड्ढा है, किधर जाना है ये वहां नवाज शबाज शरीफ साहब को तय करना।
जी, बहुत बहुत धन्यवाद बातचीत के लिए।
धन्यवाद।
खबरों का पंचनामा में आज के लिए फिलहाल इतना ही। देश विदेश की बाकी खबरों और उनके सटीक एनालिसिस के लिए देखते रहिए Capital TV. हमें लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और Capital TV को सब्सक्राइब कीजिए। नमस्कार।